Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आज के ही एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में मैंने SPMCIL यानी कि Security Printing and Minting Corporation of India Limited का नोटिफिकेशन देखा है। और आपको पता है ये MIniRatna है and 100% own by the government of India है, ठीक है। और यहाँ पर, अ, कुछ वैकेंसीज आई है, ज़्यादा वैकेंसीज नहीं है, लेकिन ये ऑर्गेनाइजेशन भी छोटी है और, अ, 100% ओन बाय गवर्नमेंट है, इसलिए ये काफ़ी स्टेबल जॉब रहेगा। कुछ लिमिटेड सिटीज़ में ही इसका प्रेजेंस है, इसलिए अगर आप उसके आसपास रहते हो और अगर आपको इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करना है तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है। यहाँ पर मार्केटिंग के लिए वैकेंसीज है, फाइनेंस के लिए है, लीगल है, एचआर है, IT है और I think एक दो और एरियाज़ के लिए हम आगे देखते हैं। और यहाँ पर टोटल 37 वैकेंसीज है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखो, ये है, अ, security minting and, uh, printing and minting corporation of India limited. ये schedule A mini Ratna category 1 CPSE है, यानी कि central public sector enterprises wholly own by the government of India. और सिमिलर टाइप का एक ऑर्गेनाइजेशन है B R B N M P L, ठीक है, ये सेम टाइप का काम करता है, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। यानी कि टेक्निकली हमारी जो करेंसी जो प्रिंट होती है वो दो जगह पे होती है, आ, जैसे दो ऑर्गेनाइजेशन करती है, एक है SPMCIL और दूसरा है B R B N M P L. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे इनके तरफ से, अ, मिंट यानी कि कॉइन मिंट होते हैं, यहाँ पर मुंबई है, कलकत्ता है, हैदराबाद है, नोएडा है। एंड फोर करेंसी और सिक्योरिटी प्रेसेस है, ये नासिक में है, देवास में है, हैदराबाद में है। और ये देखेंगे तो इनका जो, अ, करेंसी प्रिंट होता है वो सालबोनी वेस्ट बंगाल में एंड मैसूर में कर्नाटका में, ठीक है। और ये एक नर्मदापुरम में भी यहाँ पर high quality paper manufacturing mill and currency paper manufacturing unit है। और ये बहुत ही मतलब हम कह सकते हैं ये मोनोपोली है, क्योंकि ये प्योर गवर्नमेंट का जॉब है और ये इसका प्राइवेटाइजेशन होना मतलब बहुत रेयर चीज़ है। तो जिनको प्राइवेटाइजेशन का डर लगता है, जिनको एक स्टेबल जॉब चाहिए, अच्छा जॉब चाहिए, ज़्यादा ट्रांसफ़र नहीं चाहिए, तो उनके लिए ये बहुत ऑर्गेनाइजेशन अच्छा है। देखिए नासिक, देवास, हैदराबाद, नर्मदापुरम, नासिक और मिंट, मिंट जो है यहाँ पे कॉइन मिंट होते हैं, मुंबई में है, कलकत्ता में है, हैदराबाद में है और नोएडा में है, ठीक है। अगर आपको इसके आसपास रहना है तो आप इसके लिए एक ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखो ये पोस्ट है, ज़्यादा वैकेंसीज नहीं है। एक डेप्यूटी मैनेजर है एनवायरनमेंट, उसके बाद assistant manager marketing, finance and accounts, assistant manager legal, HR, environment, materials management, civil and information technology, ठीक है। इसका आईडीए का स्केल है, काफ़ी अच्छी सैलरी है यहाँ पर, तो आप ये देख सकते हो। और कितनी वैकेंसीज है, ज़्यादा नहीं है, लेकिन जैसे, अ, मार्केटिंग के लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है, फाइनेंस एंड अकाउंट्स के लिए 10 है, लीगल के लिए ठीक है 3 है, एचआर के लिए भी 3 है और बाकी सारी, अ, इसके लिए एक एक पोस्ट है। यहाँ पर एक पोस्ट जो है वो फिजिकल हैंडीकैप या उसको हम डीए डिफरेंशियल एबल्ड कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर रिजर्व्ड है।
तो ये है टोटल क्वालिफिकेशन, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो है उसका मैं बता देता हूँ, फर्स्ट क्लास ये मार्केटिंग वाला है, masters degree in marketing management और M B A with marketing elective from a recognise university. और जो फाइनेंस वाला है उसके लिए बैचलर्स ऑफ कॉमर्स चाहिए अलॉन्ग विथ सी ए और आई सी डब्ल्यू ए, ठीक है, यानी कि सबके लिए नहीं है। लीगल में देख लीजिए क्या है, एच आर में देख लीजिए, एनवायरनमेंट के लिए क्या क्या है, तो ये सारा आप अपने अपने क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और ये एग्जाम होगा उसका सेवेंटी फाइव परसेंट वेटेज जो है वो एग्जाम के लिए होगा, online test, and twenty five percent weightage जो है वो इंटरव्यू के लिए होगा। प्रोफेशनल नॉलेज होगा, आप जिस फील्ड से है उसके लिए नाइन्टी मार्क्स है। फिर general awareness fifteen, English fifteen, logical reasoning fifteen and quantitative aptitude fifteen, यानी कि आपका जो प्रोफेशनल नॉलेज है उसके लिए नाइन्टी मार्क्स है और हमारा जो क्यू आर ए जी जो होता है उसके लिए सिक्सटी है। तो अगर आपका नॉलेज जो है प्रोफेशनल नॉलेज अच्छा है तो आप इसके लिए एक ट्राई डेफिनेटली यहाँ पर कर सकते हैं। तो अभी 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 जैसे ये नोटिफिकेशन मैंने देखा है तो हमने कोई इसके लिए कोई ऐसा स्पेशल क्लास या कोर्स डिज़ाइन नहीं किया है, लेकिन कुछ रिक्वेस्ट आता है थर्टी फोर्टी स्टूडेंट्स है तो we will definitely think to launch course related to this S P I M C L vacancies. और बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है। uh, कुछ लास्ट टू लास्ट ईयर ना मेरे कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर जॉब कर रहे हैं, मैं देखता हूँ उन, उनसे कॉन्टैक्ट होता है क्या, अगर होता है तो उसका जो प्रोफाइल कैसा है, किस टाइप का जॉब है, किस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन है, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाने का डेफिनेटली ट्राई करूँगा। तो अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है, अगर आप इसमें एलिजिबल है, अगर आपको लगता है कि आपको कोर्स ज्वाइन करना है तो आप यहाँ पे डेफिनेटली कॉल करके पूछ सकते हैं। अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो हम डेफिनेटली सोचेंगे कि इसका कोर्स लॉन्च करें। बस यही इन्फॉर्मेशन देना था। और आपके भी अगर कोई फ्रेंड्स है जो मार्केटिंग है या फाइनेंस है, एच आर है, लीगल है, I T है, क्वालिफिकेशन में बैठते तो आप इनको ये वीडियो सेंड कर सकते हैं। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.